सिक्षार्थियों, सूप्रभात आप सभी को, आज के दिन हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि who can take admission in NIOS, तो ऐसे आपको मालूम है कि NIOS जो है एक nationwide educational institution है, जिसमें सभी सिक्षार्थियों का स्वागत किया जाता है, बट इसके अलावा भी कुछ ऐसे हमारे सिक्षार्थि है, जो नीनको सिक्षा की संसाधन जो है वो प्लब्द नहीं है, या वो उनको किसी तरह की problems आती है, कठनाईया आती है अपनी सिक्षा को पूरा करने में, कई बारी कई प्रस्थितियां होती हैं, जिसके कारण वो अपनी सिक्षा पूरी नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर राश्ट्य मुक्त विद्यालिये सिक्षा संसान का रोल जो है, सिक्षा संसान की भूमिका जो है, वो काफी important हो जाती है, तो हम आज इसी मुद्य को लेकर आपके सामने उपस्थित हैं, और आपको यह जनकारी देना चाहते हैं, कि कैसे आप एक सिक्षार्ती के रोप में राश्ट्ये मुक्त विद्यालिये सिक्षन संसान के अंदर परवेश कर सकते हैं, अपना नमानकन करा सकते हैं, अपनी सिक् पूरी करने के बाद डिगडी लेकर जा सकते हैं, तो मेरा हमारा जो है मेन स्पेसिफिकेशन जो है यहाँ पर वो है कि कौन से लोग यहाँ अडमिशन ले सकते हैं, जैसा कि टाइटल में लिखा है, कौन कौन से वो सिग्मेंट है, और कौन कौन से लोग यहाँ अडमिशन ले सकते हैं, आए, हम सबसे पहले शुरू करें कि, कि who can take admission in NIOS, तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसके NIOS के mission और vision को समझना है, कि इसमें क्या कहा जाता है, और क्या इसका उदिश्य क्या है, दिखे, NIOS has merit marked not only in India, but also internationally, as it provides learners-oriented, best quality school level education, यह हमारे केवल अपने ही देश में नहीं काम करता है, यह विदेशों में भी काम करता है, एक quality education देने की कोशिश करता है, NIOS has nurtures the skills and provides training through distance learning, दुरस सिक्षा के रूप में यह आपको educational training provide करता है, यहाँ पर NIOS का रोल जो है, वो ज़्यादा important हो जाता है, क्योंकि NIOS उन लोगों तक पहुँचने की कोशिश करता है, जिनको सिक्षन संसाधन की सुविधा उपलब्द नहीं है, जहाँ पर educational resources की कमी है, वहाँ पर यह अपना एक अलग पहचान बनाते हुए, आगे बढ़ता है कि कैसे हम अपने देश के लोगों को सिक्षित करें, जो सिक्षा से वन्चित है, दे मेन मोटो अफ एन योई इस सर्वसिक्षा अभियान, which means education for all, आप सभी लोग जानते हैं कि education की कितनी importance है, और इस एक क्या कहते हैं इसको, समान्य या सारभामिक अस्र के रूप में उपयोग में लाएं, जिससे कि हमारे देश के शभी लोग छोटी उम्र से लेके बड़ी उम्र तक सिक्षित हों और ये सिक्षा के महत्तों को समझ सकें, जो हमारा मोटो है, education for all, वो एन आ योई इसको ग्र NIOS has started courses which targets those students who can continue their study as well, learn some technical skills which can help them earn livelihood. वैसे शिक्षार्त्रियों को, वैसे लोगों को शिक्षा प्रदान करती है, जिससे जो लोग अपने शिक्षा को पूरी करके, अपने जीवन या आपन के लिए income earn कर सकें, आयकी प्राप्ति कर सकें, जिससे कि उनका आगे का आने वाला generation और उनकी वरन पोशन अच्छी तरह से हो सकें, यहाँ पर NIOS के बड़े important role है, बड़ा contribution है, जिसका अधार पर वो livelihood earn करने के लिए शिक्षार्तियों को उस लाइक बनाती है, सच्छम बनाती है, आयो देखते हूं, टार्गेट ग्रूप कौन-कौन से हैं, तो हमने यहाँ पर कुछ लिस्ट आउट किया है, टार करते जा रहा है, और NIOS की कोशिश है कि teach one each one, I mean to say that कि देश के सभी लोग को पढ़ाना है, हर किसी को पढ़ाना है, आईए, सबसे पहला हमारा group है इसमें, rural people, आज भी हमारे देश में यह समस्या बनी हुई है कि ग्रामी शेत्रों में शिक्षा की व्यवस्ता उपलब्द न हमें वहाँ पहुशना है जहां पर बच्चों के पास school नहीं है, जहां पर बच्चों के पास किताबे नहीं है, जहां पर बच्चों के पास संसाधन नहीं है कि वो अपने जिग्याशा को, अपनी शिक्षा को किस तरह से वो आगे बढ़ाएं, कैसे वो एक शिक्षित लोग नहीं मिल पाता है कि वो अपनी पर्तिभाग को अपनी शिक्षा को आगे ले जाएं। वैसे लोगों को ये NIOs जो है वो शिक्षा प्रधान करती है और उतना सक्षम बनाती है जैसे बहुत सारे लोग हैं अभी भी आपको याद होगा अपने शिक्षर धावन का नाम सुना होगा कितनी बड़ी अचिव्मेंट है लेकिन शिक्षा की विवस्ता नहीं थी उन्होंन अंतराष्ट ये अस्तर के जो है वो परसनलिटी बन गए क्रिकेट के फ्रेजड में अंडर प्रिविलेश्ट सेक्षन ऑफ सोसाइटी में बहुत सारे हमारे डिफरेंट ग्रूप्स बने हुए है जो अंडर प्रिविलेश्ट है जिनको वो फैसलिटी जैबलेबल नहीं है रहने को घर है दिन भर मेहनत मज़ूरी करके अपना जीवन आपन करते हैं वो जन काइंट जाम करते हैं जीवित रहते हैं लेकिन उनके बच्चे क्या वो सिक्षा से बंचित रह जाएं या जो काम करने वाले लोग हैं वो सिक्षा से बंचित रह जाएं नहीं ऐसा नहीं है हर लेबल पर जो डिसद्वांटेज ग्रूप हैं, जो हमारा अंडर प्रिविलेज ग्रूप है, जिसको सुवधाएं नहीं मिल पाती है, जो सरकारी सुवधाओं का जो उपलब्ध है, सरकारी सुवधाएं उसको वो यूज नहीं कर पाते हैं, अपने उपयोग में नहीं ले है, तो उन लोगों को टारगेट करती है इन आई उस, और उनको सिख्षित करके में स्ट्रिम के लोगों के बीच में, सिख्षित लोगों के बीच में खड़े करने की कोशिस करती हैं, Unemployed and Partly Employed People बहुत सारी ऐसी प्रस्कितियां होती हैं हमारी जिवन में कि हमें बहुत जल्दी employment लेना होता है earn करना होता है क्योंकि कई तरह की जिमवारियां होती हैं उसको fulfill करना होता है कई सारे लोग हैं जो under employed हैं पढ़े लिखे हैं लेकिन छोटे अस्तर पर काम करते हैं उनके qualification के हिसाब से उनको job नहीं मिल पाती है तो हम यहाँ पर बहुत सारे ऐसे courses जो हैं इंटोडियूस करते हैं general academic courses हैं, vocational courses हैं कि कोई भी बंदा इन courses को join करके वो employment की दिश्चा में आगे बढ़ सकता है और इसका benefit उठा सकता है People with special needs You see, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो physically और mentally fit नहीं है और यह हमारे लिए सबसे बड़ी challenge है N.I.O.S के लिए कि कैसे हम उन लोगों तक पहुँचें Because उन लोगों को स्कूल तक पहुँचना बड़ा मुस्किल है लेकिन हम लोग अपनी duty के बारे में जानते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि वो बंदा जो है जो mentally और physically किसी तरह से problem में हो challenged हो able नहीं हो तो हमारा main duty बनता है कि कैसे हम उन तक पहुँच सकें और कैसे हम उनको सिक्षित करके उनके जीवन यापन के लिए एक सुविधा उपलाब्द कर सकें उनको हम employment opportunity प्रवाइड करवा सकें इसके लिए NIOS अनुरत पर्यास करते आ रहा है और ये इस दिशा में बहुत सारी achievement जो है NIOS ने प्राप्ट किया है जैसे कि आप देखें sign language के अंदर हमें international award भी मिला है तो इस तरह से जो है NIOS की एकोशिस रहती है और ये target करते हैं हम कि कैसे उन लोगों का admission हो जाए जो physically और mentally fit नहीं है minority group कई जगह देखेंगे कि आप समाजिक भेद भाव के चलते social discrimination के चलते उनके साथ जो है समुचित सुवधा उपलब्द नहीं हो पाती है अपने शिक्षा को पूरी करने के लिए अपने शिक्षा को continue करने के लिए उसके लिए NIOS हर समय अपना कदम आगे की तरफ बढ़ाता है ये कोशिस रहती है कि कैसे हम ये minority group को admission दें अपने अंदर सामिल करें अपने संस्थान का एक हिस्सा बनाएं और उनको सिक्षित करें जैसे बहुत बड़ी आग्जामपल आपके सामने है जैसे मदर्सा का आप ले ले वहाँ पर केवल धार्मी कुस्ता के ही पढ़ाई जाती है और लोगों को तयार किया जाता है इसलाम धर्म के बारे में बताई जाती है और भी जैसे Christianity group है उसकी बात कर ले हम जैसे Sikh group है उसकी बात कर ले हम तो जो भी minority के लोग है जिनको जेनरल एजुकेशन की सुबधा उपलब जो नहीं हो पाती है केवल वो अपने community के बारे में ही अधिक जनकारी प्राप्त करते हैं अधिक शिक्षा ग्रहन करते हैं तो ऐसी situation में NIOs जो है यह इसकी prime duty है कि वहां तक पहुँचे और कैसे उन लोगों को admission प्रोवाइड करके यह शिक्षा प्रधान करे जिससे कि वह भी एक main stream का हिसा बन सके तो यह हमारे different list थे target group के जिसको हम अपने हां अपने संसान का एक अहम हिसा बनाते हैं उनको नमांकन की सुभधा प्रोवाइड करके हम यह कोशिश करते हैं कि वह हम main stream education का एक हिसा बने और इसके लिए NIOs जो है always कोशिश करता है करता रहेगा और आगे मैं यह समझता हूँ कि एक रास्टी अस्तर पर ही नहीं विश्व अस्तर पर इसका एक पहचान होगा कि कैसे हम उन लोगों को शिक्षा प्रदान किये हैं जो लोग सिक्षा से वनचीत हैं तो आईए हम सब आपका स्वागत करते हैं और आप इसके नमानकं का हिस्सा वनें और इसमें अड्मिशन लें अपनी सिक्षा को पूरी करें और इस रोजगार के जगत में आप बहुत उंचायों तक जाएं और अपनी उच्षा के दिशा में भी अपनी कदम आगे बढ़ा है ओके धन्यवाद आपको